Hi guys and welcome back to the channel DeepakYadavEducation. Welcome to the daily current affairs of 10th of December 2021. तो गाइज आज है तारीख 10 दिसंबर 2021 और है फ्राइडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स बनेंगे उन सभी करंट अफेयर्स को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और ये है मेरी Instagram ID DeepakYadaveducation, चाहो तो आप लोग मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हो और अपनी जितनी भी क्वेरीज हैं मुझसे आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हो। बाय द वे दोनों ही चीज़ों का लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया है। साथ ही साथ यार हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग यहाँ तक पहुँच चुके हो तो वीडियो को लाइक कर देना। एक लाइक करके काफ़ी सपोर्ट मिलता है। तो हमने टारगेट रख रखा है रोजाना की तरह कि आज भी आप लोगों को इस वीडियो पर वन के प्लस लाइक्स को पहुंचाने हैं और ऐसे ही सपोर्ट करते रहना है। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है और यहाँ पर हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल डिस्कस करते हैं, साथ ही साथ क्विज का डिस्कशन भी करते हैं। मतलब कि आपको वीडियो बहुत अच्छे से सुनना है। लास्ट में मैं आपके साथ इस वाले क्विज को शेयर करूंगा, इन सभी के आंसर्स आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। लास्ट में आप इनको सॉल्व करने की कोशिश करना, इससे आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा कि हाँ यार मुझे इन चीज़ों के रिगार्डिंग नॉलेज हो चुकी है और इन क्वेश्चंस को मैं सॉल्व कर पाया हूँ। अब क्या करेंगे हम लोग अपने कल वाली क्विज आंसर कीज को देखेंगे, क्योंकि जो क्विज की प्रैक्टिस है ये डेली बेसिस पर चल रही है। तो कल की आंसर कीज को चेक करेंगे, आप लोग चेक करते रहना कि आपने कितने क्वेश्चन कल सही सॉल्व किए थे और कितने गलत थे। तो आपसे पहला क्वेश्चन कल पूछा गया था, एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है और उस रिपोर्ट ने यहाँ पर बताया है कि दुनिया भर में कौन कौन से देश हैं, बेसिकली कौन कौन से देश की कितनी कितनी कंपनीज हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा हथियार बेचा है साल 2020 के अंदर। तो यहाँ पर टॉप 100 कंपनीज में से इंडिया की भी 3 कंपनीज के अंदर देखने को मिलेंगी। ये किस रिपोर्ट ने ये सारी चीज़ें बताई हैं, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। तो उस रिपोर्ट का नाम है सिप्री, इसकी फुल फॉर्म है Stockholm International Peace Research Institute. Next question आपसे पूछा गया था, हर साल इंडियन नेवी डे को सेलिब्रेट किया जाता है कौन सी तारीख को, तो वह है 4 दिसंबर। क्यों सेलिब्रेट करते हैं? क्योंकि यहाँ पर इस दिन 4 दिसंबर को 1971 में हमारी इंडियन नेवी ने ऑपरेशन ट्राइडेंट चलाया था पाकिस्तान को टैकल करने के लिए, ठीक है। तो इसी वजह से हम लोग यहाँ पर इसको सेलिब्रेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था कि दुनिया भर में एक ऐसी कंट्री है जहां पर सबसे ज़्यादा एक्टिव वॉल्केनोज पाए जाते हैं और साथ ही साथ उस कंट्री का जो लोकेशन है वो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के पास पड़ता है, तो उस कंट्री का नाम है इंडोनेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया, अभी हाल ही में रिसर्चर्स ने डिस्कवर किया है एक डायनासोर की प्रजाति को, एक डायनासोर की जो स्पीशी है बेसिकली उसके फॉसिल्स को, उसकी हड्डियां को यहाँ पर डिस्कवर किया गया है, उसके ऊपर रिसर्च चल रही है। उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है इसीसानिक। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था कि रिसेंटली अभी एक्सरसाइज इक्विरिन हुआ है, इस एक्सरसाइज का इलेवेंथ एडिशन देखने को मिला है, ये किन दो कंट्रीज के बीच में हुई है? तो ये जो अभ्यास है ये इंडिया और मालदीव्स के बीच में हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया कि अभी यहाँ पर हमने देखा ट्राइलेटरल कोस्ट गार्ड एक्सरसाइज हुई है जिसका नाम है दोस्ती। तो यहाँ पर एक दोस्ती अभ्यास भी हुआ है, इसका पंद्रहवां एडिशन। इसके अंदर तीन कंट्रीज थी, उन तीन कंट्रीज के नाम कौन कौन से हैं? तो वो है इंडिया, मालदीव्स और श्रीलंका। आई होप आप लोगों ने ये क्वेश्चन बिल्कुल सही सही सॉल्व किए होंगे। नाउ स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन को। आज का सबसे पहला आर्टिकल इंटरनेशनल न्यूज़ के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ डिफेंस एंड सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। अगर सिंपल शब्दों में बोलें तो आर्टिकल जीएस पेपर टू थ्री दोनों के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होने वाला है। पहला आर्टिकल बहुत ज़बरदस्त है, चाहो तो आप लोग नोट्स वगैरह साथ ही साथ प्रिपेयर करते हुए चलना, और अगर नोट्स बनाना नहीं चाह रहे हो अभी तो कोई बात नहीं, आप लोगों को ये पीडीएफ मिल जाएगा बाद में, जब भी आपको टाइम मिले पीडीएफ से आप सारे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको अपने नोट्स में इनकॉर्पोरेट कर सकते हो। तो यहाँ पर जो आर्टिकल है बात करता है इंडिया रशिया समिट के बारे में। हमने इसके बारे में डिस्कशन अभी तक नहीं किया, जो कि रिसेंटली इंडिया और रशिया के बीच में एक समिट हुई थी। अब यहाँ पर इस समिट में क्या-क्या अग्रीमेंट हुए, क्या डिस्कशन हुआ और रशिया भारत के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, ये सारी बातें मैं आप लोग को इस आर्टिकल में बताने वाला हूँ। सबसे पहले चीज़, ये आर्टिकल कहाँ से लिया गया है? Indian Express से लिया गया है। Indian Express एक one of the most important source है हमारे करंट अफेयर का, और साथ ही साथ मैं आप लोगों को सारे सोर्सेज दिखाता रहूंगा कि कहाँ कहाँ से आर्टिकल्स को लिया जा रहा है। तो यहाँ पर बोला गया रिसेंटली अभी जो रशियन प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, यहाँ पर ये भारत विजिट करे और भारत विजिट करने के बाद हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के साथ डिस्कशन हुआ और बहुत सारे अग्रीमेंट को दोनों कंट्रीज ने मिलकर साइन किया है। उन सारे अग्रीमेंट्स के बारे में आपको जानने को मिलेगा, लेकिन उससे पहले यहाँ पर एक और मीटिंग हुई है टू प्लस टू मीटिंग, तो आपको ध्यान रखना है। बाय द वे ये टू प्लस टू मीटिंग क्या होती है? जब भी दो देशों के बीच में ये जब टू प्लस टू मीटिंग होती है तो इसके अंदर दोनों देश की तरफ से दो दो मिनिस्टर्स आते हैं, और वो दो मिनिस्टर्स कौन से होते हैं? एक होते हैं फॉरेन मिनिस्टर और एक होते हैं डिफेंस मिनिस्टर। जैसे कि यहाँ पर इंडिया रशिया के बीच में ये मीटिंग हुई तो यहाँ पर भारत के फॉरेन और डिफेंस मिनिस्टर थे और रशिया के फॉरेन एंड डिफेंस मिनिस्टर थे, इनके बीच में ये मीटिंग हुई है। और यहाँ पर आप कह सकते हो भारत ने यहाँ पर रशिया के साथ ये पहली two plus two meeting conduct करी है, तो अपने आप में ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट अब हम डिस्कस करेंगे एक एक करके सारे पॉइंट्स को कि आखिरकार क्या क्या डिस्कशन हुआ। पहले तो हम लोगों ने देखा कि अभी जब ये टू प्लस टू मीटिंग हुई है, टू प्लस टू डायलॉग देखने को मिला है भारत और रशिया के बीच में, तो यहाँ पर इसके अंदर क्या हुआ, कौन कौन से मिनिस्टर्स हैं, ये मैंने अभी आप लोगों को बताया। तो यहाँ पर ये भी आपको देखने को मिलेगा जो कि मैंने अभी तुरंत ही बताया है कि ये ऐसी पहली मीटिंग है भारत की और रशिया की जो कि टू प्लस टू मीटिंग के फॉर्म में कंडक्ट की गई। उससे पहले भारत यहाँ पर टू प्लस टू मीटिंग करता है, लेकिन किसके साथ? क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग के अंदर जो कंट्रीज आती हैं उनके साथ, जिसको हम लोग क्वाड बोलते हैं। क्वाड के अंदर बेसिकली चार कंट्रीज हैं, आपको मालूम होगा, इंडिया, देन उसके बाद यूएस, then Japan, then Australia. तो भारत यहाँ पर यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया के साथ टू प्लस टू मीटिंग को करता है, लेकिन अभी आप देख पाओगे रशिया के साथ भी पहली बार ये मीटिंग करी गई।
नेक्स्ट अब बात करते हैं यहाँ पर क्या क्या अग्रीमेंट साइन करे गए। पहला अग्रीमेंट फॉर कालाशनिकोव राइफल्स। अब यहाँ पर क्या हुआ है, एक तरीके से जो A K two zero three rifles हैं यहाँ पर इसको लेकर अग्रीमेंट किया गया और दोनों साइड मतलब कि इंडिया रशिया दोनों ने मिलकर यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है कि अब यहाँ पर ये जो A K two zero three rifles हैं ये 6 लाख राइफल्स बनाएंगी दोनों कंट्रीज मिलकर। और ये जो बेसिकली प्रोडक्शन होगा ये जॉइंट वेंचर का होगा, मतलब दोनों कंट्री इंडिया और रशिया दोनों मिलकर इसको बनाएंगे। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के अमेठी वाले एरिया में, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। ये जो राइफल्स हैं ये ए के टू, एक तरीके से ए के फोर्टी सेवन को रिप्लेस करेंगी, तो अपने आप में ये बहुत इंपॉर्टेंट राइफल्स हैं। और ये कितने में डील हुई है, लगभग पाँच हज़ार करोड़ रुपए की यहाँ पर ये डील हम लोगों ने देखी है, तो इसके बारे में ध्यान रखना। नेक्स्ट यहाँ पर क्या पॉइंट है, नेक्स्ट यहाँ पर दोनों कंट्रीज के बीच में अग्रीमेंट हुआ है फॉर मिलिट्री कोऑपरेशन। दोनों ने मिलकर डिस्कस किया है कि दोनों कंट्रीज मिलकर मिलिट्री टेक्नोलॉजी को लेकर काम करेंगी साथ में मिलकर। 2021 से लेकर 2031 तक आने वाले 10 साल दोनों कंट्रीज मिलकर साथ में प्रोडक्शन करने के ऊपर फोकस रख रही हैं। अब यहाँ पर इंडिया एक बायर ना होने के बजाय रशिया के साथ साथ में यहाँ पर रिसर्च करेगा और साथ में यहाँ पर प्रोडक्शन करने की कोशिश करेगा। तो इसको लेकर भी एक अग्रीमेंट हुआ है जहाँ पर दोनों कंट्रीज की मिलिट्री कोऑपरेशन हम लोग को देखने को मिलने वाला है। तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर इस समिट के अंदर देखने को मिला, वो यहाँ पर है कि दोनों कंट्रीज के बीच में एक टॉपिक को लेकर डिस्कशन हुआ है, वो है रेलोस। रेलोस एग्रीमेंट भी हम लोग देख पाएंगे यहाँ पर दोनों कंट्रीज के बीच में हो पाएगा, अभी इसके ऊपर चर्चा की गई है इसी समिट में। नाउ ये रेलोस एग्रीमेंट क्या है, तो इसकी फुल फॉर्म है reciprocal exchange of logistics agreement. जैसे भारत ने यूएस के साथ बहुत सारे एग्रीमेंट कर रखे हैं, लेमुआ, कोमकासा, बेका, ये सारे एग्रीमेंट भारत ने यूएस के साथ कर रखे हैं। इस एग्रीमेंट से फ़ायदा क्या होगा, इससे ये फ़ायदा होगा कि हम लोगों को दुनिया भर में जो यूएस के मिलिट्री बेसिस हैं उसका एक्सेस मिलेगा। कैसे मिलेगा तो मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर आप जैसे हम लोग बात करते हैं रेलोस एग्रीमेंट की, ठीक है, रेलोस की फुल फॉर्म आप लोगों को पता चल गया। और यहाँ पर आप देख पाओगे एक लेमुआ एग्रीमेंट है, बिल्कुल सेम सा देखने को मिलेगा, लेकिन जो ये लेमुआ एग्रीमेंट है ये भारत ने यूएस के साथ कर रखा है ऑलरेडी 2016 में। लेकिन यहाँ पर जो ये रेलोस एग्रीमेंट है अभी ये एग्रीमेंट नहीं हुआ है। आप देख पाओगे कि इसके ऊपर लगातार चर्चा हो रही है, हम लोग इसको जल्दी फाइनलाइज कर पाएंगे, इसके ऊपर डिस्कशन हो रहा है। होगा क्या इससे, जो आपको ब्लू वाले डॉट्स दिख रहे हैं, ये ब्लू वाले डॉट्स ये बताते हैं कि यूएस के जो मिलिट्री बेसेस हैं वो आप देख पाओगे दुनिया भर में बहुत सारी जगह पर ये मिलिट्री बेसेस देखने को मिलेंगे, है ना। उसके बाद ये जो रेड वाले डॉट्स हैं ये बताता है कि रशिया के बहुत सारे मिलिट्री बेसेस आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब क्या होगा, अब जैसे यहाँ पर भारत ने यूएस के साथ ये लेमुआ एग्रीमेंट किया तो इससे क्या होगा, यहाँ पर जो ये सारे मिलिट्री बेसेस हैं यूएस के, इन सब के अंदर भारत को भी एक्सेस मिलेगा। मतलब भारत का कोई शिप है, ठीक है, अब मान लो यहाँ पर है, भारत का शिप यहाँ से जा रहा है, यहाँ पे पहुंचा हुआ है, अब मान लो उसको रिफ्यूलिंग करवानी है, उसका फ्यूल खत्म हो रहा है, तो वो यहाँ पर रिफ्यूल करवा सकता है, ठीक है, यहाँ पर अपनी रिपेयरमेंट करवा सकता है। कहीं पर भी दुनिया भर में जो भी मिलिट्री बेसिस है वहाँ पर रिफ्यूलिंग करवा पाएगा, रिपेयरमेंट करवा पाएगा, और भी बहुत सारी सर्विसेज भारत को मिलेंगी। तो इस प्रकार का मिलिट्री एक्सेस मिलेगा। और यूएस को भी यहाँ पर भारत की मिलिट्री बेसिस का एक्सेस मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख पाओगे भारत के बहुत सारे मिलिट्री बेसिस आपको अलग अलग जगह पर देखने को मिलेंगे।
तो यूएस को यहाँ पर इन जगह पर एक्सेस मिल जाएगा। यूएस यहाँ पर अपनी रिफ्यूलिंग करवा पाएगा, उसको फ्यूल भरवाना होगा तो यहाँ पर भरवा पाएगा, ठीक है, रिपेयर करवाना होगा चीज़ों को तो यहाँ पर वो रिपेयर करवा पाएगा। तो इस प्रकार का ये अग्रीमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर यूएस के साथ तो हमने ऑलरेडी कर रखा है, लेकिन रशिया के साथ जो ये अग्रीमेंट होगा उसका नाम है रेलोस। तो आपको ध्यान रखना है, इसके ऊपर अभी डिस्कशन चल रहा है, reciprocal exchange of logistics agreement. I hope आपको ये क्लियर हो चुका है। इसमें क्या होगा, हम लोग के रशिया के जो मिलिट्री एक्सेस है, मिलिट्री बेसिस है बेसिकली उसका एक्सेस मिल जाएगा और रशिया को भारत के जो मिलिट्री बेसिस हैं उनका एक्सेस मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब क्या हुआ, दोनों कंट्रीज के बीच में मिलिट्री प्रोटोकॉल भी साइन हुआ है। मिलिट्री प्रोटोकॉल बोले तो यहाँ पर बोला गया है I R I G C और एम एम टी सी। इसका मतलब है India Russia inter governmental commission on military and military technical cooperation. अरे बाप रे, यहाँ पर इतना लंबा चौड़ा नाम है। हाँ, तो इसी का यहाँ पर आप कह सकते हो इसी मिलिट्री प्रोटोकॉल को साइन किया गया। और बेसिकली यहाँ पर बोला गया है कि एक बेसिकली एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा कि किस प्रकार से दोनों कंट्रीज मिलकर अपने डिफेंस कोऑपरेशन को आगे बढ़ा सकती हैं, ठीक है, अपने डिफेंस कोऑपरेशन को कैसे मजबूत किया जा सकता है। तो उसके लिए यहाँ पर एक प्लेटफॉर्म इनको मिल जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भी एक कोऑपरेशन ही होगा जैसे हमने अभी डिस्कस किया था। तो यहाँ पर ज़्यादातर फोकस रखा गया कि किस प्रकार से कंट्रीज अपनी स्ट्रेंथ को और मजबूत कर सकती हैं। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर क्या देखने को मिला, go ahead with S four hundred air defence system deal. मतलब कि हमने ऑलरेडी, आप लोगों को मालूम होगा, रशिया से एस फोर हंड्रेड सिस्टम को परचेस कर रखा है और अब यहाँ पर एस फोर हंड्रेड सिस्टम हमारे पास आ भी रहे हैं। कुछ टाइम बाद सारे हमारे पास जो सिस्टम्स है वो लगातार पहुँच जाएंगे, ठीक है, मोस्टली जो है सिस्टम्स यहाँ पर ये आ जाएंगे। अब ये जो एयर डिफेंस सिस्टम है कुछ इस प्रकार से ये नजर आता है, ये रशिया ने बनाया है, भारत ने इसको परचेज किया है। और एक कंसर्न वाली बात है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर क्या है, जैसे हमने इंडिया ने रशिया से जब इसको परचेस किया तो इससे यूएस काफ़ी नाराज़ हो चुका है और पॉसिबिलिटी है कि यूएस हमारे ऊपर सैंक्शन लगा सके, जिसका नाम है CAATSA, countering America's adversaries through sanctions act. और ये काटसा सैंक्शन यूएस कब लगाता है, जब कोई कंट्री रशिया से ये डिफेंस इक्विपमेंट्स को परचेज करती है तो। लेकिन फिलहाल अभी यहाँ पर काटसा की कोई बात नहीं हो रही है, तो अभी कभी यहाँ पर कभी और डिटेल में चर्चा करेंगे, काफ़ी बार ऑलरेडी हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। लेकिन अभी यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं है। अभी क्या बोला गया है कि बिल्कुल जो S four hundred defence system है इसकी जो सप्लाई है वो लगातार चालू हो जाएगी और हम लोग को जल्दी ये सारे सिस्टम्स हम लोग को मिलने वाले हैं जितना भी हमने ऑर्डर दिया था रशिया को। आप देख पाओगे इस प्रकार से ये मिसाइल सिस्टम देखने को मिलता है। यहाँ पर ये होगा, हम लोगों को डिफेंड करेगा, ये डिफेंड करने में मदद करेगा। जो मान लो ऊपर एरियल थ्रेट है, ठीक है, आसमान में कोई थ्रेट है, छोटी सी मिसाइल आ रही है तो उसको ये उड़ा देगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर ये डिफेंस सिस्टम है, तो आपको इसके बारे में ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, अब क्या डिस्कशन हुआ, ये सारे पॉइंट्स डिस्कस हुए जो कि मैंने आप लोगों को बहुत सिंपल शब्दों में बताया है कि रशिया इंडिया के बीच में क्या क्या बातें हुई हैं अभी हाल ही में। देन उसके बाद कुछ डिस्कशन हुआ है जियोपॉलिटिकल हॉटस्पॉट को लेकर। इसका मतलब यहाँ पर दुनिया भर में जो बड़े बड़े इश्यूज चल रहे हैं, जैसे बात करते हैं अफगानिस्तान की, तो अफगानिस्तान के अंदर कितने सारे क्राइसिस देखने को मिले, मिडल ईस्ट के अंदर कितने सारे क्राइसिस देखने को मिलते हैं, तो इनके ऊपर कैसे हम लोग शांति को बना सकते हैं इसको लेकर डिस्कशन किया है दोनों कंट्रीज ने। प्लस चाइना का जो एग्रेसिवनेस देखने को मिलता है, चाइना जो है यहाँ पर आप कह सकते हो अपना बार बार ऐसा काम करता है कि हमारे बॉर्डर को क्रॉस करने की कोशिश करता है, तो चाइना का भी बहुत बड़ा इशू है। इसका भी डिस्कशन किया है कि किस प्रकार से हम लोग क्या कर सकते हैं, शांति को बना सकते हैं या फिर किस प्रकार से हम लोग इन कंट्रीज को टैकल कर सकते हैं, इसको लेकर भी अभी डिस्कशन हुआ इंडिया रशिया के बीच में। जो मिडिल ईस्ट वाला रीजन है वो आपको ये देखने को मिलेगा, मतलब अफगानिस्तान के अंदर किस प्रकार से सिक्योरिटी को मेंटेन कर सकते हैं, प्लस उसके बाद जो ये मिडिल ईस्ट वाला रीजन है पूरा का पूरा, यहाँ पर किस प्रकार से हम लोग सिक्योरिटी को मेंटेन कर सकते हैं, इसको लेकर यहाँ पर इंडिया रशिया ने डिस्कशन किया। देन उसके बाद आज के टाइम पर भारत के लिए रशिया इतना इंपॉर्टेंट क्यों है ये आप लोग को जानना होगा। सबसे पहला पॉइंट है बैलेंसिंग चाइना, क्योंकि चाइना का कंसर्न इतना ज़्यादा देखने को मिलता है तो चाइना को बैलेंस करने के लिए यहाँ पर भारत को रशिया के साइड पर जाना पड़ता है। इनफैक्ट आज के टाइम पर सिनेरियो कुछ बदल चुका है, रशिया और चाइना भी काफ़ी हद तक आपस में साथ में आ चुके हैं। लेकिन यहाँ पर यह है ना कि अगर ऐसा होता है रशिया तब भी चाइना को सपोर्ट करता है, तो भारत यहाँ पर रशिया से काफ़ी कुछ कट डाउन कर सकता है। अब कट डाउन करेगा तो डेफिनेटली रशिया यहाँ पर एक तरीके से चाइना से कहेगा भी भाई ऐसा क्यों कर रहे हो इंडिया के साथ, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है कि अगर चाइना ऐसा कर रहा है तो इंडिया जो है रशिया से दूर जाता रहेगा। और क्या होगा, रशिया यहाँ पर एक तरीके से कहने की कोशिश करेगा चाइना से कि अगर आप ऐसा करोगे तो इंडिया जो है हमसे दूर चला जाएगा, इंडिया और रशिया की फ्रेंडशिप बेकार हो रही है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हो कहीं ना कहीं चाइना को बैलेंस करने के लिए रशिया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भारत के लिए। हमने देखा लगातार बॉर्डर डिस्प्यूट्स नजर आ रहे हैं, अभी देखा गलवान वैली के अंदर कितना बड़ा क्लैश हुआ है। तो इन सब चीज़ों को नज़र में रखते हुए रशिया को हम लोग को लाना पड़ेगा। और यहाँ पर क्या होगा, रशिया एक तरीके से काफ़ी कुछ डिस्कशन कर सकता है भारत और चाइना को लेकर, सिंपल। देन उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर क्या बोला गया, नेक्स्ट है emerging new sectors of economic engagement. मतलब कि यहाँ पर दूसरा एक बहुत बड़ा रोल रशिया का ये है भारत के लिए कि आज के टाइम पर हम लोग वेपन्स के ऊपर तो काम कर ही रहे हैं, लेकिन वेपन्स के साथ साथ आज के टाइम पर माइनिंग, एग्रो इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजी, ठीक है, नैनोटेक, रोबोट्स के ऊपर जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसके ऊपर भी यहाँ पर आप कह सकते हो ये काम कर सकते हैं। तो इसलिए भी रशिया हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तीसरा यहाँ पर इसलिए है कॉम्बैट टेररिज्म, मतलब कि आतंकवाद को टैकल करने के लिए भी रशिया हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। रशिया और भारत दोनों मिलकर साथ में मिलकर काम कर रहे हैं ताकि अफगानिस्तान के अंदर जो भी क्राइसिस क्रिएट हुआ है या फिर अफगानिस्तान के अंदर आतंकवाद ना बढ़े, इसके ऊपर फोकस रखा जा रहा है। तो यहाँ पर रशिया इसलिए भी इंपॉर्टेंट है भारत के लिए क्योंकि ताकि हम लोग क्या कर सके, टेररिज्म को कम कर सकें। उसके बाद आप कह सकते हो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रशिया भारत के लिए इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि रशिया भारत को काफ़ी सपोर्ट करता है, खासकर यूएनएससी वाले मुद्दे पर। भारत ने बोला कि जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, आपको मालूम होगा United Nation Security Council basically उसी वाले काउंसिल के बारे में चर्चा हो रही है जहां पर पंद्रह मेंबर्स देखने को मिलते हैं, दस नॉन परमानेंट मेंबर्स और पांच परमानेंट मेंबर्स। तो दस नॉन परमानेंट में इंडिया भी है और यहाँ पे मांग की गई है कि भाई इंडिया को रिप्रेजेंटेशन मिलना चाहिए परमानेंट मेंबर में, तो इंडिया को एक परमानेंट मेंबर बनना चाहिए।
तो ये जो रिफॉर्म करने के बारे में इंडिया ने मुद्दा उठाया, तो इस मुद्दे को कोई सपोर्ट नहीं कर रहा था, लेकिन रशिया एक ऐसी कंट्री निकला जिसने भारत को सपोर्ट किया इस मुद्दे पर कि बिल्कुल इंडिया को एक परमानेंट मेंबर यहाँ पर बनना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए भी रशिया हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरा, उसके बाद यहाँ पर देख पाओगे रशिया काफ़ी हद तक हम लोग को डिफेंस इक्विपमेंट्स देता है, इसलिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज के टाइम पर बात करें तो Russia one of the largest arm exporter है टुवर्ड्स इंडिया। अगर हम देखें पिछले 20 सालों के अंदर तो इंडिया ने लगभग आप कह सकते हो 35 बिलियन डॉलर्स तक का जो वेपन्स है वो हमने यहाँ पर परचेज किया है, इंडिया ने यहाँ पर इंपोर्ट किया है रशिया से। तो आप इसके बारे में देख सकते हो। और ये किसने बताया है, अगेन ये सिपरी ने बताया है, Stockholm International Peace Research Institute ने। तो आप लोग ध्यान रख सकते हो इसके बारे में, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पॉइंट को आप लोग नोट डाउन करके जरूर रखना। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर, मतलब खत्म हो गया अब तो वो। अगला आर्टिकल जो है ये एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और एनवायरनमेंट आता है हमारा जीएस पेपर थ्री के अंदर। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ध्यान से बस खाली सुनते चलना। कस्तूरी रंगन कमेटी के बारे में डिस्कशन हुआ है, ये कमेटी चर्चा में है। अब यहाँ पर कस्तूरी रंगन के साथ साथ एक गाडगिल कमेटी की काफ़ी चर्चा होती है, दोनों कमेटी का डिफरेंस क्या है, सारी चीज़ें यहाँ पर मैं आपको क्रिस्टल क्लियर करूंगा। तो अब यहाँ पर आर्टिकल Indian Express का है। हुआ क्या है, यहाँ पर आप देख पाओगे, यहाँ पर आर्टिकल दिख रहा होगा। हुआ यह है कि रिसेंटली जो कर्नाटका की सरकार है, इन्होंने यहाँ पर इन्फॉर्म कर दिया है हमारी केंद्र सरकार को और हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर से बोला है कि भाई कर्नाटका ना इस कमेटी के रिकमेंडेशन को अपने ऊपर लागू नहीं कर पाएगा। अब ऐसा क्यों, इसको हम लोगों को समझना है, ठीक है। तो कस्तूरी रंगन कमेटी है, ये भी अभी तक इंप्लीमेंट नहीं हो पाई है, ना गाडगिल कमेटी इंप्लीमेंट हो पाई है, ठीक है। गाडगिल कमेटी अपने आप में काफ़ी खतरनाक लगी, ये कमेटी सरकार को खुद नहीं समझ में आई, मतलब इस कमेटी का जो रिकमेंडेशन था वो सरकार को खुद नहीं समझ में आया। सरकार जो है इस कमेटी को सपोर्ट कर रही है, लेकिन इस कमेटी को भी यहाँ पर आप कह सकते हो जो भी इनका रिकमेंडेशन है वो अभी तक इंप्लीमेंट नहीं हो पा रहा है। तो मुद्दा क्या है, हम लोग इसको समझेंगे। सबसे पहले आपको समझना होगा वेस्टर्न घाट्स के बारे में। तो आप देख पाओगे ये है हमारा महान भारत, और यहाँ पर आप देख पाओगे नीचे आपको ये नजर आएगा, ये वेस्टर्न घाट्स है, है ना। ये वेस्टर्न घाट्स है, यहाँ से लेकर गुजरात से लेकर आप देख पाओगे यहाँ तक केरला तक लगातार आपको ये सारे पहाड़ पहाड़ देखने को मिलेंगे, पहाड़ी इलाका है। सोलह सौ सोलह सौ से भी ज़्यादा किलोमीटर्स के आसपास आप देख पाओगे यहाँ पर सभी जगह पर पहाड़ फैले हुए हैं, ठीक है। अब क्या हुआ, यहाँ पर जब पहाड़ फैले हुए हैं तो क्या होता है, यहाँ पर यहाँ पर आप कह सकते हो मानसून आता है, साउथ आप कह सकते हो जब सदर्न मानसून आता है, ठीक है। तो क्या होगा, बारिश सबसे पहले यहाँ पर आती है। बारिश जब सबसे पहले यहाँ पर आएगी तो एक तरीके से क्या होता है, यहाँ पर पेड़ पौधे काफ़ी भारी भरकम देखने को मिलेंगे, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पेड़ पौधे हैं, बायोडाइवर्सिटी यहाँ की बहुत अच्छी है, बहुत सारे जानवर पाए जाते हैं अलग अलग प्रकार के, और यहाँ पर बहुत सारे टाइगर रिजर्व्स और भी बहुत सारे सेंचुरीज और भी बहुत सारी यहाँ पर नेशनल पार्क्स वगैरह देखने को मिलता है इन वाले एरिया में। तो क्या बोला गया भाई, जब ये सब कुछ पाया जाता है इस एरिया के अंदर तो इस एरिया को बहुत प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, क्योंकि इसी एरिया के अंदर बहुत सारे लोग रहते भी हैं, ठीक है, बहुत सारे लोग यहाँ पर रहते भी हैं, तो इस एरिया को एक बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर अगर ये एरिया कंसर्न में आएगा, ये इस एरिया के ऊपर यहाँ पर खतरा पहुँचेगा, यहाँ पर पेड़ की कटाई वगैरह काफ़ी बढ़ चुकी है, इसी वजह से यहाँ पर एक कमेटी को लाया गया कि भाई इस एरिया को बचाया जाए, लगातार पेड़ की कटाई हो रही है, ठीक है, इससे हमारा एनवायरनमेंट बर्बाद होगा। तो यहाँ पर तय किया गया भी एक कमेटी बनानी चाहिए, ठीक है। गाडगिल कमेटी बनाई गई। दूसरा यहाँ पर गाडगिल कमेटी का जो भी रिकमेंडेशन था वो सरकार को समझ में नहीं आया। उसके बाद बनाई गई है कस्तूरी रंगन कमेटी। तो गाडगिल कस्तूरी रंगन दोनों के बीच में डिफरेंस आप लोगों को मैं बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसके बारे में। अभी जो मैंने आप लोगों को वेस्टर्न वाला घाट दिखाया था, इस वेस्टर्न घाट में आप लोगों को छह राज्य देखने को मिलेंगे, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु, ठीक है। इसी एरिया के अंदर बारे में चर्चा हो रही है कि भाई इस एरिया को हमें प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, इस वेस्टर्न घाट की खूबसूरती को हमें बरकरार रखने की काफ़ी हद तक आवश्यकता है, ये आपको ध्यान रखना है। जैसे मैंने आपको बताया, ये जो पूरा एरिया आपको देखने को मिलेगा, ये जो वेस्टर्न घाट्स वाला एरिया देखने को मिलेगा, यहाँ पर लगभग one lakh sixty four thousand two hundred and eighty square kilometre का एरिया पूरा का पूरा देखने को मिलेगा। यहाँ पर पूरी तरह से पहाड़ी पहाड़ फैले हुए हैं, ठीक है। और इस एरिया के अंदर बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है, इसको प्रोटेक्शन देने के बारे में काफ़ी हद तक चर्चा की जाती है। अब यहाँ पर प्रोटेक्शन के लिए रिपोर्ट लाई गई कस्तूरी रंगन रिपोर्ट को, ठीक है। तो कस्तूरी रंगन रिपोर्ट यहाँ पर क्या बोलता है मैं आपको समझाऊंगा, तभी आप लोगों को समझ में आएगा कि क्यों कर्नाटका ने यहाँ पर बोला है कि हम लोग कस्तूरी रंगन रिपोर्ट को भी इंप्लीमेंट नहीं करेंगे। तो कस्तूरी रंगन रिपोर्ट ने यहाँ पर, ये कस्तूरी रंगन यहाँ पर आप देख पाओगे, ये हैं, इन्होंने क्या बताया इस कमेटी ने, बेसिकली इस कमेटी ने रिकमेंडेशन ये दिया कि लगभग इस पूरे वेस्टर्न घाट में, कौन से वाले एरिया में, इस पूरे वेस्टर्न घाट के अंदर जो साठ हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया होगा उसको इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया जाए। मतलब कि इस एरिया के अंदर, ठीक है, जो ये हमारा गुजरात, मुंबई और इधर से आप देख पाओगे, सॉरी यहाँ पे आप देख पाओगे गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका और उसके बाद ये केरला, ये जो एरिया है इसके अंदर जो साठ हज़ार किलोमीटर, सात हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है उसको इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया जाए। इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन का मतलब क्या होता है आप इसको समझो। इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन का मतलब होता है कि यहाँ पर जितनी भी एक्टिविटीज़ होंगी, इंफ्रास्ट्रक्चर एक्टिविटीज़, डैम बनाए जा रहे हैं या कुछ भी काम किया जा रहा है, उन सबको वहीं पर रोक दिया जाए, वो सारा काम कुछ भी नहीं होगा वहाँ पर, ठीक है। और जो इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन है ना, बेसिकली जो कॉन्सेप्ट है ये किसके थ्रू लाया गया था, ये लाया गया था ministry of environment forest and climate change के through under the environment protection act 1986। तो इसी एक्ट के अंदर में हम लोगों ने इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन का कॉन्सेप्ट लेकर आए और इस कॉन्सेप्ट का मेन मकसद यह है कि भाई यहाँ पर ऐसे इस जिस भी एरिया को यहाँ पर ई एस ए डिक्लेयर कर दिया जाएगा उस एरिया में कोई भी डेवलपमेंट नहीं होगा, उसके अंदर कोई भी डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ नहीं चलाई जाएंगी, कोई भी माइनिंग नहीं होगी। क्यों होगा? देखो फॉरेस्ट के अंदर माइनिंग होती है, माइनिंग करके हम लोग क्या कर रहे हैं, मिनरल्स रिसोर्सेज निकाल रहे हैं जमीन के अंदर से, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहे हैं, बांध बना रहे हैं, डैम्स बनाए जा रहे हैं और भी बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चर किया जा रहा है, ये कुछ भी नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर इस ये बताया गया कस्तूरी रंगन कमेटी के थ्रू। तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। इन्होंने रिकमेंडेशन दिया कि साठ हज़ार किलोमीटर स्क्वायर, स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में कुछ भी यहाँ पर डेवलपमेंट नहीं होगा। तो ये तो हुई कस्तूरी रंगन के बारे में चर्चा। अभी कर्नाटका ने क्यों मना किया है कि इसको इंप्लीमेंट करेंगे, तो वो मैंने अभी नहीं बताया, अभी इसके लिए रुक जाओ, ठीक है, तभी आपको समझ में आएगा। यहाँ पर मैंने आपको समझ दिया, समझा दिया क्या क्या हो गया कि जो एक्टिविटीज़ वगैरह उनको बैन कर दी जाएगी उस एरिया के अंदर। लेकिन इससे पहले एक गाडगिल रिपोर्ट भी आई थी। गाडगिल रिपोर्ट क्या बोलती है? तो गाडगिल रिपोर्ट 2010 के अंदर आई। इन्होंने यहाँ पर आप कह सकते हो कि अपना जितना भी रिपोर्ट है वो सब सबमिट किया हमारी सरकार को साल 2011 के अंदर। इन्होंने यहाँ पर इसी वेस्टर्न घाट वाले एरिया के अंदर क्या बोला, इन्होंने यहाँ पर बोला कि हम लोग तीन सेंसिटिव जोन को डिक्लेयर करेंगे, इको सेंसिटिव जोन वन, टू और थ्री। थ्री जोन को डिक्लेयर किया जाएगा और लगभग यहाँ पर तेरह लाख सत्तर हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया होगा, इन सभी एरिया को इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो मतलब गाडगिल रिपोर्ट का सिंपल सा मतलब कहना यह था कि भाई ये जो पूरा का पूरा वेस्टर्न घाट है, इस पूरे घाट को यहाँ पर इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दो। यहाँ कहीं पर भी पूरे घाट को, यहाँ पर वेस्टर्न घाट पूरे घाट को यहाँ पर इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन का लेकर आ जाओ, कहीं पर भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज नहीं होंगी, कहीं पर कुछ भी नहीं होगा। तो सिंपल सा यहाँ पर एक एक लाइन में अगर हम बात करें तो गाडगिल रिपोर्ट का कहना यह था पूरे वेस्टर्न घाट को क्या कर दिया जाए, लगभग पूरे वेस्टर्न घाट को इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन के अंदर डिक्लेयर कर दिया जाए। लेकिन यहाँ पर जो कस्तूरी रंगन रिपोर्ट है वो ये बोलती है लगभग यहाँ पर सिक्सटी थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर का एरिया अप्रॉक्स यहाँ पर जो वेस्टर्न घाट है उसका थर्टी सेवन परसेंट यहाँ पर जो एरिया है उसको इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन के अंदर डिक्लेयर करना चाहिए। तो ये यहाँ पर हमारी कस्तूरी रंगन रिपोर्ट बोलती है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। अब दो दोनों का डिफरेंस है ना, मैंने आपको यहाँ पर पिक्चर के थ्रू समझा दिया है। इसमें आप देख पाओगे जो गाडगिल कमेटी है ये बोलती है कि पूरे वेस्टर्न घाट को इकोनॉमिक सेंसिटिव एरिया बना दिया जाए, और जो कस्तूरी रंगन कमेटी है वो यहाँ पर बोलती है नहीं, आप सिर्फ 37% जो वेस्टर्न घाट है उसका 37% मतलब कि 60,000 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन के अंदर डिक्लेयर कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर बोला कि भाई गाडगिल कमेटी बोलती है आप बॉटम से चालू करो, गांव से स्टार्ट करो, गांव के ऊपर ध्यान दो, सबसे पहली बात वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। लेकिन कस्तूरी रंगन बोलती है नहीं, आप यहाँ पर जो बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स हैं इनके ऊपर ध्यान दो, सबसे पहले बात आप अपर वाले हिस्से पर ध्यान दे सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो लगातार अलग अलग इन्फॉर्मेशन के थ्रू आती रही। तो जो गाडगिल कमेटी बेसिकली यहाँ पर उन्होंने रिकमेंड किया कि जो इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन्स है ये कंप्लीटली यहाँ पर सारी चीज़ों को बैन कर देंगे, डैम वगैरह जो है वो भी नहीं बनाए जाएंगे, ठीक है, माइनिंग वगैरह नहीं की जाएगी। लेकिन कस्तूरी रंगन रिपोर्ट ने कहीं कहीं पर डैम बनाने की इजाज़त दी थी, ठीक है, कहीं कहीं पर डैम बनाने की इजाज़त दी थी, लेकिन माइनिंग वगैरह करने की इजाज़त नहीं दी गई। तो ये भी डिफरेंस था इसके अंदर। तो यहाँ पर उसका गाडगिल कमेटी ने क्या बोला, यहाँ पर उन्होंने बोला जो भी एक तरीके से वेस्टर्न घाट्स अथॉरिटी है इसके लिए, मतलब इसके लिए जो पूरा का पूरा वेस्टर्न घाट है इसको देखने के लिए एक पूरी अथॉरिटी बनाई जाए। इन्होंने बोला कोई अथॉरिटी की जरूरत नहीं, आप लोग यहाँ पर थोड़ा ध्यान से काम कर सकते हो और जो भी हमारे आज के टाइम पर रूल्स एंड रेगुलेशन है एनवायरनमेंट को लेकर उसको मजबूत कर सकते हो। आई होप आपको इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्लियर हुआ है। लेकिन अब यहाँ पर कर्नाटका क्यों इसको अपोज कर रहा है, हमें इसको समझना होगा। तो कर्नाटका यहाँ पर इसको क्यों अपोज कर रहा है, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहोगे कर्नाटका ने यहाँ पर अपना ओपिनियन ये दिया है कि हम लोग वेस्टर्न घाट, ये जो एक तरीके से पूरा का पूरा एक तरीके से कस्तूरी रंगन रिपोर्ट है, इसको हम अपने ऊपर इंप्लीमेंट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कर्नाटका का सबसे ज़्यादा एरिया यहाँ पर आप कह सकते हो आता है इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन के अंदर, ठीक है। तो कर्नाटका का सबसे ज़्यादा एरिया यहाँ पर इसी जोन के अंदर देखने को मिलेगा। तो कर्नाटका यहाँ पर बोलता है, लगभग अगर हम कहते हैं, अगर हम देखें तो जितना भी इकोनॉमिक्स, यहाँ पर इकोनॉमिक कह रहा हूँ, जो भी हमारा एक तरीके से कस्तूरी रंगन रिपोर्ट है, इसने बोला है साठ हज़ार स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है बेसिकली वो यहाँ पर इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन के अंदर आना चाहिए। तो ये जो एरिया जब हम यहाँ पर बना रहे हैं तो इसके अंदर कर्नाटका का सबसे ज़्यादा हिस्सा आ रहा है। कर्नाटका का मतलब इसका टोटल एक तिहाई अगर हम बात करें तो सिर्फ और सिर्फ कर्नाटका का हिस्सा आ रहा है। तो कर्नाटका बोल रहा है कि अगर हम अपने सारे एरिया को इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन के अंदर डिक्लेयर कर देंगे, वहाँ पर कोई डेवलपमेंट होगा नहीं, वहाँ पर जो लोग रह रहे हैं वो कुछ काम नहीं कर पाएंगे, तो इससे यहाँ पर काफ़ी हद तक अफेक्ट होगा उन लोगों की फैमिलीज़ को, उन लोगों की इनकम को काफ़ी बुरा प्रभाव पड़ेगा। और इसमें यहाँ पर एक पॉलिटिक्स भी देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, सरकार को नेक्स्ट टाइम वोट भी नहीं मिलेंगे अगर इस प्रकार की चीज़ें चलती रहीं तो, ठीक है, क्योंकि लोगों की इनकम वगैरह खत्म हो जाएगी। क्योंकि लोग क्या कर रहे हैं, लोग यहाँ पर माइनिंग कर रहे हैं और भी बहुत सारे काम करके एम्प्लॉयमेंट वहाँ पर जनरेट हो रहा है, उसके थ्रू काम कर रहे हैं, उसके थ्रू पैसा जनरेट कर रहे हैं। तो इसी वजह से यहाँ पर कर्नाटका इसको अपोज करता है। कर्नाटका बोलता है बिल्कुल नहीं, हम लोग कस्तूरी रंगन रिपोर्ट को भी यहाँ पर ये जो बेसिकली इनका रिकमेंडेशन है उसको भी लागू नहीं करेंगे। I hope आपको क्लियर हो चुका है। तो इसमें से खतरनाक कौन सी थी, गाडगिल रिपोर्ट थी। गाडगिल रिपोर्ट को इंप्लीमेंट करने से सरकार ने खुद मना कर दिया कि भाई आप तो पूरे सारे के सारे एरिया को इकोनॉमिक सेंसिटिव जोन के अंदर डिक्लेयर कर रहे हो, तो वहां पर कुछ भी नहीं हो पाएगा, कोई भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज नहीं चलेंगी। जो आज के टाइम पर दो करोड़ लोग डिपेंडेंट हैं इस पूरे एरिया के ऊपर, वो सब बर्बाद हो जाएंगे, उनकी कोई इकोनॉमिक जनरेशन वगैरह कुछ भी नहीं देखने को मिलेगी, उनकी कोई नौकरी वगैरह नहीं होगी, ठीक है। तो इसकी वजह से यहाँ पर गाडगिल रिपोर्ट फेल हुई। उसके बाद आप देख पाओगे कस्तूरी रंगन रिपोर्ट को हम लोग आज के टाइम पर सबसे ज़्यादा इसी को लेकर चर्चा करते हैं। हालांकि यहाँ पर दोनों रिपोर्ट में से अभी इंप्लीमेंट कोई भी नहीं की जा रही है, ठीक है। तो इंप्लीमेंट करने के ऊपर आज के टाइम पर फोकस किया गया है, तो ये आपको ध्यान होना चाहिए कस्तूरी रंगन रिपोर्ट क्या बोलती है और गाडगिल रिपोर्ट क्या बोलती है। I hope आपको क्लियर हो चुका है, एक एक चीज़ मैंने आपको डिटेल में समझा दी है। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल पॉलिटी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। पॉलिटी आती है जीएस पेपर टू के अंदर। यहाँ पे चर्चा की गई है वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे के बारे में। तो यहाँ पर क्या है, डाउन टू अर्थ का आर्टिकल है। हर साल हम लोग दस दिसंबर को ह्यूमन राइट्स डे को सेलिब्रेट करते हैं। और अभी रिसेंटली एक रिपोर्ट आई थी फ्रीडम इन द वर्ल्ड 2021। इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया कि भारत के अंदर जो फ्रीडम वाला स्टेटस है ना वो काफ़ी गिर चुका है। भारत आज के टाइम पर फ्री नहीं है, भारत के अंदर फ्रीडम नहीं है, भारत के अंदर पार्शली फ्रीडम है, फ्रीडम से थोड़ा सा कम है। तो ये यहाँ पर बोला गया था। फिलहाल जो मुद्दा है वो हमारा पहला वाला पॉइंट है। हर साल ह्यूमन राइट्स डे को हम सेलिब्रेट करते हैं 10 दिसंबर को। तो ह्यूमन राइट्स होते क्या हैं, पहली बात हम इसको समझेंगे। ह्यूमन राइट्स के रिगार्डिंग आपको सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिलने वाली है। तो जो वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे है, इस दिन पर जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है, इन्होंने 1948 में यहाँ पर अडॉप्ट किया था universal declaration of human rights. मानव के जो अधिकार हैं उसको प्रोटेक्शन देने के बारे में ये चर्चा करता है। उसके बाद अब की बार का थीम क्या है साल 2021 का, तो वह है इक्वालिटी। सभी लोगों के बीच में इक्वालिटी होनी चाहिए, जो यहाँ पर इनइक्वालिटी होती है उसको कम किया जाए और जो मानव के अधिकार हैं उसको ऊपर लेकर आया जाए। तो बेसिकली यहाँ पर अब की बार का ये इसका थीम है।
इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये होता है कि लोगों के बीच में इक्वालिटी, पीस, जस्टिस, इसको हम लोग प्रमोट कर सकें, ठीक है। लोगों के प्रति भेदभाव भेदभाव ना हो, क्योंकि आज के टाइम पर क्या होता है, बहुत सारा भेदभाव, बहुत सारा डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है उनके रेस को लेकर, colour, religion, sex, language, social status को लेकर। तो ऐसा भेदभाव नहीं होना चाहिए, इसी वजह से हम लोग यहाँ पर ये ह्यूमन राइट्स डे को सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, क्योंकि ह्यूमन राइट्स की बात हो रही है तो आखिरकार ह्यूमन राइट्स क्या होते हैं मैं आपको बताता हूँ। देखो ह्यूमन राइट्स में ये होता है सारे ह्यूमन बींग्स एक बराबर हैं, लोगों के बीच में कोई भी भेदभाव ना हो, चाहे वो race, sex, nationality, ethnicity, language, religion, किसी भी चीज़ को लेकर भेदभाव इंसानों के बीच में नहीं होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर क्या बोलते हैं, यहाँ पर लोगों के पास राइट्स हैं, बहुत सारे अधिकार हैं, जैसे राइट टू लाइफ, जीने का अधिकार है, राइट टू लिबर्टी है, right to freedom from slavery है, मतलब मजदूरी से बिल्कुल हम लोग मुक्त हो जाएं, मजदूरी कह रहा हूँ यहाँ पर गुलामी से मुक्त रहें, किसी के गुलाम ना बन के रहें, ठीक है। फ्रीडम फ्रॉम टॉर्चर है, आपको टॉर्चर नहीं किया जा सकता, आपके पास राइट टू वर्क है, राइट टू एजुकेशन है, और भी बहुत सारे राइट्स हैं, वो सब ह्यूमन राइट्स के अंदर में आते हैं, सारे आपके अधिकार हैं, ठीक है। तो इनका कहीं ना कहीं हनन नहीं होना चाहिए, इसको लेकर यहाँ पर ह्यूमन राइट्स डे को सेलिब्रेट करते हैं। देन उसके बाद नेल्सन मंडेला का एक स्टेटमेंट आपको देखने को मिलेगा, इन्होंने बोला है to deny people their human rights is to challenge their very humanity. इसका मतलब यह है कि अगर आप इंसान के जो ह्यूमन राइट्स हैं, ठीक है, आप कह सकते हो जो यहाँ पर व्यक्ति के पास उनके अधिकार हैं, अगर वो अधिकार नहीं मिलता है लोगों को, तो समझ लो यहाँ पर इससे क्या हो रहा है, लोगों की जो एक तरीके से मानवता है उसको चैलेंज किया जा रहा है। अब यहाँ पर इसी को देखते हुए आज के टाइम पर ना ह्यूमन राइट्स को लेकर बहुत सारी इंपॉर्टेंट बॉडीज है हमारे पास। जैसे कि सबसे पहले आप देख पाओगे international human rights convention and bodies आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर पहली बॉडी आती है U D H R, मतलब universal declaration of human rights. इसके अंदर लगभग 30 राइट्स को बताया गया है जो कि यहाँ पर लोगों के अधिकार के बारे में बात करता है, जैसे right to life, right to liberty, right to free to speech, right to privacy, और उसके बाद और भी बहुत सारे right to social security, right to health, right to education. तो इस प्रकार के और भी बहुत सारे राइट्स हैं जो कि यहाँ पर इस डिक्लेरेशन के अंदर बताए गए हैं, ये मानव के अधिकार हैं। और इंडिया यहाँ पर हिस्सा लेता है, इंडिया ने यहाँ पर इसके अंदर एक एक्टिव पार्ट लिया है, तो आप लोगों को इसके बारे में ध्यान रखना है। इंडिया यहाँ पर आप कह सकते हो ह्यूमन राइट्स के ऊपर काम करता है और ह्यूमन राइट्स को लेकर बहुत सारे कन्वेंशंस हम लोगों ने साइन कर रखे हैं, इसी वजह से ये ह्यूमन राइट्स डे हमारे लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर जो ह्यूमन राइट्स है बेसिकली इसको लेकर और भी बहुत सारे कन्वेंशंस देखने को मिलते हैं। वो कौन कौन से कन्वेंशन है, सबसे पहले आप देख पाओगे convention on the prevention and punishment of the crime genocide, उसके बाद यहाँ पर international convention on the elimination of all forms of racial discrimination, उसके बाद convention on the rights of the child. ये सारे कन्वेंशंस बात करते हैं कि लोगों के प्रति डिस्क्रिमिनेशन ना हो, लोगों के प्रति इक्वालिटी रहे, लोगों के प्रति बिल्कुल भी भेदभाव ना हो, लोगों के प्रति यहाँ पर एक तरीके से जो ह्यूमन राइट्स हैं बेसिकली सभी लोगों के, उनको उनका पूरा अधिकार मिले। तो ये सारे कन्वेंशन इसी को लेकर बात करते हैं। ये सारे कन्वेंशन मैंने यहाँ पे क्यों मेंशन करे हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर इंडिया इन सभी कन्वेंशंस का यहाँ पर पार्ट है, ठीक है। इंडिया ने यहाँ पर इन सभी कन्वेंशंस को साइन कर रखे हैं, इसी वजह से मैंने यहाँ पर इनके नाम मेंशन करे हैं ताकि आप लोग इसके बारे में ध्यान रख सको और एक आइडिया आपके पास होना भी चाहिए।
अब ह्यूमन राइट्स की जब हम बात करते हैं तो एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट बॉडी आती है ह्यूमन राइट काउंसिल, जो कि यहाँ पर लोगों के प्रोटेक्शन, लोगों को एक तरीके से जो राइट्स हैं उनके प्रोटेक्शन को लेकर काम करती है। जो ह्यूमन राइट काउंसिल है ये एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है। यहाँ पर क्या होता है, आप कह सकते हो जो भी हमारा यूनाइटेड नेशन का सिस्टम है इसी के अंदर आपको ह्यूमन राइट काउंसिल देखने को मिलेगा, जिसका मेन काम है मानव के अधिकार है उनको प्रोटेक्शन देना, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आप देख पाओगे अगर हम बात करें भारत के अंदर ह्यूमन राइट्स को लेकर क्या सिचुएशन है, तो भारत के संविधान में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ह्यूमन राइट्स को लेकर बहुत सारी चीज़ें मेंशन करी गई हैं। जब आप हमारे फंडामेंटल राइट्स देखोगे तो वहाँ पर खासकर हमारे संविधान में जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं और डीपीएसपीज हैं, मतलब कि directive states, directive principles of state policy, ठीक है। तो यहाँ पर इन दोनों में मानव के अधिकार के बारे में चर्चा की गई है और हम लोग यहाँ पर आज के टाइम पर इसी के ऊपर काम करते हैं। फंडामेंटल राइट्स की जब हम बात कर रहे हैं तो हमारे संविधान में आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक सारे फंडामेंटल राइट्स हैं, जैसे कि राइट टू इक्वालिटी, हम लोगों के बीच में, इंडियंस के बीच में एक इक्वालिटी होनी चाहिए, राइट टू फ्रीडम, उसके बाद right against exploitation, right to freedom of religion, right to freedom of culture, उसके बाद सारे इस प्रकार के राइट्स दे रखे हैं आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक। उसी प्रकार से ये डीपीएसपी है भारत के अंदर, ये संविधान के अंदर, ये भी हमारे ह्यूमन राइट्स को लेकर चर्चा करता है, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। और यहाँ पर भी right to social security, right to work, right to free choice, आपके पास एम्प्लॉयमेंट का काम, मतलब हर चीज़ के लिए आपको अधिकार मिला हुआ है आपके संविधान में, ठीक है। तो आप अपने अधिकार के लिए लड़ सकते हो, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसी वजह से हम लोग ह्यूमन राइट्स डे को सेलिब्रेट करते हैं, तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है। इसी वजह से मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई हैं, अलग से मैंने सारी चीज़ें मेंशन करी हैं कि भारत के अंदर क्या स्टेटस है, प्लस दुनिया भर में कितनी बॉडीज़ देखने को मिलती हैं, भारत सभी का पार्ट है। तो भारत बहुत तरीके से ह्यूमन राइट्स के ऊपर काम करता है आज के टाइम पर हमारे कंट्री में। प्लस और आपको मालूम होगा हमारी सरकार ना बहुत सारे इनिशिएटिव ले रही है, बहुत सारे एक तरीके से स्कीम चलाती है ताकि लोगों के बीच में एक तरीके से यहाँ पर इक्वालिटी बनी रहे। तो गरीब लोगों के लिए जैसे जनधन अकाउंट, RuPay card, Ujjwal gas connection, प्रधानमंत्री आवास योजना, तो इस प्रकार की अलग अलग इनिशिएटिव उठाती है सरकार। अगर हम बात करें विमेंस के लिए, औरतों के लिए यहाँ पर तो ट्रिपल तलाक आप देख पाओगे, इसके बाद प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना देखने को मिलेगा। ट्रांसजेंडर के लिए नेशनल पोर्टल लॉन्च किया गया है। चिल्ड्रंस के लिए PM care for children scheme है, मतलब हर एक के लिए यहाँ पर आप कह सकते हो कि इनके अंदर एक इक्वालिटी बरकरार रहे, इसी वजह से हम लोग ये अलग अलग इनिशिएटिव लेकर आए, इनके प्रति कोई भी डिस्क्रिमिनेशन ना हो, सबको कोई ना कोई बेनिफिट मिले, तो इसी वजह से यहाँ पर भारत सरकार ये सारे इनिशिएटिव्स, ये सारे स्कीम्स लेकर आई हुई है, तो इसके बारे में ध्यान रखना है। जैसे जो दिव्यांगजन होते हैं इनके लिए भी अलग अलग यहाँ पर स्कीम्स हैं। Assistance to disable personal scheme हो गया, दीनदयाल डिसेबल रिहेबिलिटेशन स्कीम हो गया, जो माइग्रेंट वर्कर्स होते हैं उनके लिए भी स्कीम है, one nation one ration card. तो मतलब यहाँ पर लोगों के प्रति ह्यूमन राइट, ह्यूमन राइट को वायलेशन ना हो, इसको लेकर यहाँ पर सरकार बहुत सारे काम करती है, इसके बारे में चीज़ें मेंशन कर सकते हो। तो अपने आप में आर्टिकल बहुत बेहतरीन था, आई होप आपको क्लियर हो चुका है। अगला आर्टिकल पॉलिटी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, अगेन पॉलिटी आती है जीएस पेपर टू के अंदर। यहाँ पे बात की गई है एनडीपीएस अमेंडमेंट बिल 2021 के बारे में, एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। तो रिसेंटली यहाँ पर ये जो बिल है इसको इंट्रोड्यूस किया गया लोकसभा के अंदर, और इस बिल, ये बिल क्या करेगा, ये बिल एक तरीके से बदलाव करेगा, अमेंड करेगा, संशोधन करेगा, कौन से वाले बिल में, पुराने वाले में, narcotics drugs psychotropic substances act 1985 वाले में। तो साल 2021 वाला जो बिल है ये बदलाव करेगा 1985 वाले बिल में, तो आपको ध्यान रखना है। इसको भी हम लोग एनडीपीएस बोलते हैं। एनडीपीएस की फुल फॉर्म क्या है, narcotics drugs and psychotropic substances act.
ये बिल, ये बेसिकली जो एक्ट है, ये मेन काम ये करता है कि भारत के अंदर जो ड्रग्स है इसका कंजम्पशन हम लोग कम कर सकें, ड्रग्स का कंजम्पशन भारत के अंदर ना हो, ठीक है। तो ये बिल ये सारी चीज़ें मेंशन करता है। इस बिल के बारे में अगर हम बात करें तो ये बिल क्या करेगा, ये रिप्लेस कर देगा हमारे वाले बिल को, जो एक तरीके से यहाँ पर आप कह सकते हो कि अभी जो मतलब अब मैं एक चीज़ और बताता हूँ, ये जो एनडीपीएस बिल है ना बेसिकली इसके अंदर बहुत सारे अमेंडमेंट हुए हुए हैं। 2014 में एक अमेंडमेंट हुआ था और उस अमेंडमेंट में एक गलती हो गई थी। जो ये अमेंडमेंट किया गया, जो ड्राफ्टर्स के थ्रू जिन्होंने यहाँ पर ये अमेंडमेंट किया था, चेंज किया था इसके अंदर, उसके अंदर एक गलती हो गई है। अब वो जो गलती अभी तक सुधरी नहीं है, तो अब की बार जो साल 2021 के अंदर यहाँ पर ये जो बिल पास किया गया है लोकसभा के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया है, उसमें क्या कर रहे हैं हम लोग 2014 वाली गलती को सुधार रहे हैं। जो एरर था 2014 के अंदर उसको हम लोग सुधार रहे हैं, उसको करेक्ट कर रहे हैं। अब मैं आपको समझाऊंगा ये एरर क्या था, ये सारी चीज़ें आप लोग को यहाँ पर अच्छे से समझाई जाएंगी। पहले आप लोग को एनडीपीएस एक्ट के बारे में समझना होगा। मैंने कुछ पिक्चर शेयर कर रखे हैं आपके साथ, ये पिक्चर्स आप लोग देख पाओगे। इस पिक्चर को अभी हम थोड़ा सा जूम करके समझेंगे। यहाँ पे आप देख पाओगे इस पिक्चर का पहला टुकड़ा ऊपर का ये है। यहाँ पर इस बिल को हम लोग लेकर आए थे, सॉरी इस एक्ट को हम लोग लेकर आए 1985 में, ठीक है। ये जब एक्ट बना नारकोटिक्स साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस एक्ट, इसका मेन काम क्या था कि भारत के अंदर जो ड्रग्स है इसके कंजम्पशन को हम लोग रोक सकें, ठीक है। लोग जो है ड्रग्स वगैरह लेते हैं, इसको कंजम्पशन को रोका जा सके। उसके बाद 1989 में इसके अंदर अमेंडमेंट होता है, फिर 2001 में अमेंडमेंट होता है, फिर उसके बाद 2014 में भी इसके अंदर एक अमेंडमेंट होता है, 2014 में एक बदलाव होता है, ठीक है। अब ये कौन से ड्रग्स को टारगेट करता है बेसिकली, तो जैसे कि यहाँ पर आप देख पाओगे एम्फेटामिन हो गया, कोकेन और चरस, गांजा, और भी आप कह सकते हो यहाँ पर मॉर्फिन हो गया, और उसके बाद फेंटेनिल, ये ओपियम हो गया, ठीक है, ओपियम यहाँ पर, उसके बाद यहाँ पर और भी बहुत सारे आप देख पाओगे अलग अलग नाम दे रखे हैं, ये सारे ड्रग्स हैं। अब क्या हुआ, इनका जो यूज़ है वो एक तरीके से मेडिकल पर्पज़ के लिए भी होता है, किसी पेशेंट को ठीक भी कर सकते हैं हम लोग इनका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यहाँ पर लोग क्या करते हैं, यहाँ पर बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल एज अ ड्रग्स भी इस्तेमाल करते हैं, अपने ब्रेन को ट्रेन करने के लिए यहाँ पर इसको इस्तेमाल करते हैं। तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पर कि इसका एक अच्छा यूज़ भी है, इसका गलत यूज़ भी है। तो यहाँ पर क्या हो रहा था, एक टाइम पर सब कुछ ऐसा था कि ये सारी चीज़ें जैसे मॉर्फिन हो गया, हेरोइन हो गया, यहाँ पर मॉर्फिन की बात करें तो पेशेंट्स को भी दिया जाता है, लेकिन एक टाइम पे क्या होता था, यहाँ पर हॉस्पिटल के अंदर भी अलाउ नहीं किया गया इस एनडीपीएस एक्ट के अंदर। इस एनडीपीएस एक्ट ने बोला कि नहीं, मॉर्फिन को कहीं पर भी अलाउ नहीं किया जाएगा, तो हॉस्पिटल्स के अंदर भी पेशेंट्स को भी ये नहीं दिया जा रहा था। तो जो साल 2014 के अंदर जो अमेंडमेंट हुआ था, जैसे मैंने अभी आपको बताया, एक अमेंडमेंट कब हुआ है, साल 2014 के अंदर। तो साल 2014 के अंदर एक आखिरी अमेंडमेंट हुआ था। साल 2014 के अंदर जो ये एनडीपीएस अमेंडमेंट एक्ट हुआ है, इसके अंदर क्या बोला गया कि जो मेडिकल, एक तरीके से मेडिकल यूज है, उसके लिए आप क्या कर सकते हो, इन ड्रग्स का इस्तेमाल कर सकते हो। मेडिकल पर्पज़ के लिए इनका इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन कोई भी व्यक्ति पर्सनली इसका इस्तेमाल नहीं करेगा, एज अ ड्रग्स इसका इस्तेमाल नहीं करेगा, ये यहाँ पर बोला गया था। लेकिन जब ये 2014 का ये अमेंडमेंट करा तो इसके अंदर एक गलती हो गई थी। गलती क्या हुई, हमने ये तो मेंशन कर दिया कि आप इन सारे ड्रग्स का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन हमने ये मेंशन नहीं करा, मतलब जो भी ड्राफ्टर थे जिन्होंने भी यहाँ पर ये अमेंडमेंट किया था, उन्होंने ये नहीं मेंशन करा कि यहाँ पर कोई आम व्यक्ति भी इसका इस्तेमाल नहीं कर सकता।
ठीक है, तो इनको एक अलग से यहाँ पर एक सेक्शन ऐड कर देना चाहिए था कि बिल्कुल यहाँ पर ये भी मेंशन है कि भाई कोई आम व्यक्ति यहाँ पर इसका इस्तेमाल नहीं कर सकता, सिर्फ और सिर्फ मेडिकल पर्पज़ के लिए। तो ये चीज़ें अलग से मेंशन नहीं करी गई। इसकी वजह से क्या हुआ, एक केस यहाँ पर पहुंचता है त्रिपुरा हाईकोर्ट के अंदर और वहाँ पर वो व्यक्ति बोलता है, वो क्योंकि देखो हमारे कंट्री के अंदर ज़्यादातर यही होता है, लॉस के अंदर कहीं पर भी लूप होल है, कहीं पर भी कमियाँ हैं तो उसको पकड़ी जाती हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, उस व्यक्ति ने कोर्ट में जाकर बोला कि देखो यहाँ पर आपने, आपके लॉ के अंदर कहीं पर भी मैंशन नहीं है कि मुझे गिरफ्तार करना, क्योंकि आपने ही बोल रखा है आपके लॉ के अंदर कि आप इसको ले सकते हो, है ना। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ड्राफ्टर जो भी थे उन्होंने सारी चीज़ों को मेंशन तो किया, लेकिन इन्होंने इन्होंने ये मेंशन नहीं किया कि भाई हर कोई व्यक्ति, मतलब इन्होंने ये मेंशन नहीं किया कि सिर्फ और सिर्फ मेडिकल पर्पज़ के लिए इसको इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये बोल दिया कि भाई आप मेडिकल पर्पज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हो इसको, लेकिन ये नहीं बोला यहाँ पर कि जो पर्सनल व्यक्ति है वो इसको नहीं ले सकता। तो इसी वजह से यहाँ पर ये सारी चीज़ें गड़बड़ा गई थी। तो अब यहाँ पर ये जो दिक्कत हुई थी, ये जो मिस्टेक हुई थी, उसको करेक्ट करने के लिए यहाँ पर इस बिल को वापस से इंट्रोड्यूस किया गया लोकसभा के अंदर। आई होप आप लोग यहाँ पर इसको भी समझ गए होंगे। तो यहाँ पर क्या होता है, एनडीपीएस एक्ट का जो सेक्शन 27 ए है इसी को लेकर चर्चा की गई है। सेक्शन 27 ए क्या बोलता है, अगर कोई व्यक्ति यहाँ पर क्या होता है, अगर यहाँ पर ये ड्रग्स वगैरह को लेता है, इन ड्रग्स की इन्वॉल्वमेंट के अंदर पाया जाता है, तो उसको पनिशमेंट मिल सकती है, उसको जेल हो सकती है लगभग, या फिर पनिश जेल के साथ साथ आप कह सकते हो 10 साल की जेल हो सकती है, या फिर उसको बढ़ाकर 20 साल का किया जा सकता है। उस पर एक तरीके से फाइन लग सकता है, फाइन यहाँ पर 1 लाख रुपए से कम भी लग सकता है, लेकिन उसको बढ़ाकर 2 लाख रुपए से करा जा सकता है, 2 लाख रुपए से ज़्यादा का भी फाइन लग सकता है, ये बोला गया था। लेकिन यहाँ पर होता क्या है, इसके अंदर यहाँ पर एक गलती हो जाती है 2014 के अंदर, जब अमेंडमेंट करते हैं 2014 के अंदर, तो यहाँ पर एक गलती ये हो जाती है, जैसे मैंने भी आप लोगों को बताया, इन्होंने ये तो बोला कि भाई आप इन ड्रग्स का मेडिकल पर्पज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे जो पेशेंट्स थे उनको भी यहाँ पर ये ड्रग्स अलाउ नहीं की जा रही थी। तो 2014 में बोला गया कि बिल्कुल आप यहाँ पर इन ड्रग्स का मेडिकल पर्पज़ के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर एक हमें सेक्शन और ऐड कर देना चाहिए था जहाँ पर यह मेंशन करना चाहिए था कि भाई जो पर्सनल व्यक्ति एक, एक तरीके से जो भी लोग हैं वो अपने पर्सनली इस चीज़ का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हुआ, इसी चीज़ का एक तरीके से गड़बड़ी देखने को मिली, जिसकी वजह से ये केस पहुंचा और उसके बाद लोगों ने यहाँ पर इसका एक तरीके से पूरी तरह से फ़ायदा उठाया। अब यहाँ पर क्या हुआ है, अब यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि बिल्कुल इसके अंदर करेक्शन किया जाएगा और अब यहाँ पर ऐड किया जाएगा चीज़ों को और बोला जाएगा कि भाई ये मेडिकल पर्पज़ के लिए अलाउ है और दूसरे पर्पज़ के लिए ये अलाउ नहीं है ड्रग्स वगैरह। तो ये यहाँ पर सिंपल सा इसका फंडा होने वाला है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। ठीक है, तो इस बिल के रिगार्डिंग कंसर्न्स क्या हुए, इस बिल के रिगार्डिंग कंसर्न्स ये हुए, मैं आपको बताता हूँ। जब ये त्रिपुरा हाईकोर्ट के अंदर मुद्दा पहुंचा, ठीक है, तो ये यहाँ पर मुद्दा पहुंचा तो आप कह सकते हो कि एक तरफ से यहाँ पे बोला जा रहा था उस इंसान ने, जिस इंसान ने यहाँ पर बोला कि भाई आपके लॉ के अंदर कमी है और मुझे छोड़ा जाए, मुझे बेल मिलनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर ये मुद्दा आगे, यहाँ पर इन्होंने त्रिपुरा हाईकोर्ट ने आगे इसको रेफर कर दिया था। अब जब आगे रेफर किया गया तो वहाँ पे जो लीडर थे उन्होंने ये बोला कि यहाँ पर आपको खुद समझना चाहिए, ठीक है, खुद समझना चाहिए कि यहाँ पर लोगों के लिए हमने अलाउ नहीं किया है। तो त्रिपुरा हाई, त्रिपुरा हाई कोर्ट बोलता है ऐसा हम लोग नहीं कह सकते, क्योंकि यहाँ पर अगर हमने इस व्यक्ति को सज़ा दी तो इससे फंडामेंटल राइट जो आर्टिकल 20 के अंदर मेंशनड है वो वॉयलेट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमारे लॉ के अंदर कमी है। और फंडामेंटल राइट जो एक तरीके से फंडामेंटल राइट आर्टिकल 20 है बेसिकली वो ये बोलता है कि आप उस व्यक्ति को इतनी ही सज़ा दे सकते हो जितना लॉ के अंदर लिखा हुआ है, ठीक है, लॉ के अंदर जितनी लिखा हुआ है उतनी सजा दे सकते हो, उससे आगे उससे बढ़ाकर आप कोई सजा नहीं दे सकते हो, ठीक है। एक्सेसिव सजा यहाँ पर एक्सेसिव पनिशमेंट आप उसको नहीं दे सकते। अगर आप ऐसा करते हो तो उसका जो फंडामेंटल राइट आर्टिकल 20 के अंदर आता है, ठीक है, वो का हनन हो रहा है, उसका वो उसका वायलेशन हो रहा है। तो आप कह सकते हो कहीं ना कहीं उस इंसान ने यहाँ पर पूरी तरह से इसका फायदा उठाया। नाउ अब यहाँ पर इसके अंदर एक चेंज किया जा रहा है, इसके अंदर एक बदलाव किया जा रहा है। अब यहाँ पर बदलाव करके हम लोग क्या करेंगे, वापस से इसके अंदर चेंज करेंगे और यहाँ पर इसको सिर्फ और सिर्फ मेडिकल पर्पज़ के लिए ड्रग्स को अलाउ किया जाएगा, अदरवाइज यहाँ पर किसी भी पर्सनल यूज़ के लिए इसको अलाउ नहीं किया जाएगा। अब आते हैं हम लोग कुछ चीज़ों के ऊपर। अब यहाँ पर क्या है कि भारत सरकार के आज के टाइम पर बहुत सारे इनिशिएटिव्स लेती है ड्रग्स को टैकल करने के लिए। जैसे कि क्या क्या इनिशिएटिव है, एक इनिशिएटिव है नार्को कोऑर्डिनेशन सेंटर। हम लोगों ने इस प्रकार के सेंटर्स बना रखे हैं, 2016 में यहाँ पर इसको बनाया गया था ताकि हम लोग क्या कर सकें, लोगों को नशा मुक्त कर सकें। उसी प्रकार से भारत सरकार के और भी बहुत सारे इनिशिएटिव है, इसको रीड कर सकते हो आप लोग, मैंने यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया। लास्ट में एनडीपीएस एक्ट आता है जिसके बारे में मैंने आपको बताया। इसके अंदर बदलाव हुआ, अमेंडमेंट हुआ 1988 में, 2001 में, 2014 में, और 2014 वाला खतरनाक अमेंडमेंट था जिसके अंदर एक गलती हुई है। नाउ अब वापस से इसको रिवाइज किया जा रहा है, इसके, इसको करेक्ट किया जा रहा है, ठीक है। उसका भारत सरकार यहाँ पर नशा मुक्त भारत भी चलाती है, आपको मालूम होगा, ये भी एक इनिशिएटिव है जहाँ पर हम लोग फोकस रखते हैं कि भाई सभी लोगों को एक तरीके से उनका जो ड्रग का एडिक्शन है उसको तोड़ा जाए, तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल पर। Next article defence and security के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है और डिफेंस सिक्योरिटी आता है जीएस पेपर 3 के अंदर। यहाँ पे चर्चा की गई है V L S R surface to air missile है, इसको अभी सक्सेसफुली टेस्ट कर दिया है डीआरडीओ ने। तो ये V L S R missile क्या है, इसका क्या फायदा होगा, ये हम समझेंगे। अगेन Indian Express का आर्टिकल है। सबसे पहली बात यहाँ पर जो वी एल एस आर है इसकी फुल फॉर्म क्या है, इसकी फुल फॉर्म है vertical launch short range surface to air missile. इसको सक्सेसफुली टेस्ट किया गया डीआरडीओ के थ्रू। अब इसकी अपने आप में खासियत है, पहली बात मैं आपको बता देता हूँ, इसकी जो टेस्टिंग वो चंडीपुर से करी गई है। और अब यहाँ पर ये जो मिसाइल है बेसिकली यहाँ पर सरफेस टू एयर मिसाइल है, मतलब ज़मीन से आप छोड़ोगे हवा में, इस प्रकार से देख सकते हो वर्टिकली ये ऊपर बिल्कुल सीधी सीधी ये मिसाइल जाएगी, ठीक है, ऊपर जाएगी बिल्कुल सीधी सीधी ये मिसाइल जाएगी। और इसकी जो रेंज है वो 50 किलोमीटर के आसपास होने वाली है। 50 किलोमीटर तक ऊपर जाकर ये जो भी टारगेट होगा उसको हिट कर सकती है। इसका क्या फ़ायदा होगा, क्योंकि जो आज के टाइम पर हमारे पास हमारा एयरक्राफ्ट कैरियर है, आपको मालूम होगा हमारे पास एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसका नाम है आईएनएस विक्रमादित्य। ये बड़ा सा विशाल सा एयरक्राफ्ट कैरियर है, इकलौता एयरक्राफ्ट कैरियर है। दूसरा जो यहाँ पर आईएनएस विक्रांत है उसके ऊपर ट्रायल्स वगैरह भी चल रहे हैं, ठीक है। अब जो इकलौता ये एयरक्राफ्ट कैरियर है बेसिकली, तो इसको प्रोटेक्शन की जरूरत है, क्योंकि इसके ऊपर अटैक हुआ तो आप कह सकते हो ये बहुत टाइम बाद बनता है, प्लस इसके ऊपर बहुत ज़्यादा खर्चना पड़ता है पैसा।
तो इसकी प्रोटेक्शन के लिए मिसाइल बनाई गई है। अभी क्या होता है, हमारे पास प्रोटेक्शन के लिए मिसाइल है, लेकिन कौन सी है? बराक वन। बराक वन जो मिसाइल है वो हमने इसराइल से परचेज कर रखी है, ठीक है। लेकिन इसकी जो रेंज है वो 12 किलोमीटर के आसपास है, 12 किलोमीटर तक जाएगी, मतलब बेकार है मिसाइल, हमारे काम की नहीं है। तो अभी क्या होगा, जो ये हमने नई वाली मिसाइल टेस्ट करी है, ये वाली V L S R S A M, तो ये क्या करेगी, ये बराक वन को रिप्लेस कर देगी। उसके बाद हमारे पास एक और मिसाइल है बराक एट, ठीक है। बराक एट को इंडिया और इसराइल दोनों ने मिलकर बनाया है, यह बहुत अच्छी मिसाइल है, इसकी रेंज और भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इस मिसाइल को रहने देंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर जो नई वाली मिसाइल बनाई गई है डीआरडीओ के थ्रू, जिसका नाम है vertical launch short range surface to air missile, इस मिसाइल को भी यहाँ पर क्या होगा, हम लोग अपने एयरक्राफ्ट करियर पर लगाएंगे। अगर कोई यहाँ पर एक तरीके से अटैक होता है, पाकिस्तान हमारे ऊपर कोई अटैक करता है या फिर हमारे एयरक्राफ्ट करियर को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करता है, तो हम लोग इस मिसाइल का इस्तेमाल करके उनकी मिसाइल्स वगैरह को उड़ा देंगे, उनके ड्रोन्स को उड़ा देंगे। तो इस प्रकार का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसी वजह से यहाँ पर ये मिसाइल है जो कि हमारे क्या करेगी, एयरक्राफ्ट करियर को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाएगी, इसका नाम ध्यान रखना। इस मिसाइल को डेवलप किया गया है डीआरडीओ के थ्रू। डीआरडीओ के फुल फॉर्म क्या है? डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। और डीआरडीओ बहुत सारी बॉडीज से मिलकर बना हुआ है, आप लोगों को मालूम होगा। अगर मैं बात करूं डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ को एस्टेब्लिश किया गया था 1958 में। बहुत सारी बॉडीज को आपस में कंबाइन किया गया, जैसे कि जो एक बॉडी का नाम है टीडीई, मतलब कि टेक्निकल डेवलपमेंट एस्टेब्लिशमेंट। दूसरी बॉडी का नाम है, यहाँ पर आप देख पाओगे, जिसका नाम है directorate of technical development and production. तीसरी बॉडी का नाम है डिफेंस साइंस एंड ऑर्गेनाइजेशन। सबको कंबाइन करने के बाद डीआरडीओ बनाया गया। डीआरडीओ आज के टाइम पर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की कैटेगरी में आता है, आपसे क्वेश्चन बन सकता है, इसके बारे में ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल सोशल इश्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और सोशल इश्यूज आता है हमारा जीएस पेपर वन के अंदर। अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। यहाँ पे चर्चा की गई है वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट के बारे में। अब यहाँ पर देख पाओ ये कौन सा साल लिख दिया मैंने, ये कौन सा साल है, <laughs> एक टू हटा दो, ठीक है। जो वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट है ये साल 2022 के लिए रिपोर्ट जारी करी गई है और इस रिपोर्ट को किसने पब्लिश किया मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे बताया गया कि इंडिया के अंदर आप देख पाओगे जो इनइक्वालिटी है ना, जो भेदभाव है वो काफ़ी बढ़ चुका है अमीर गरीब के बीच में। तो यहाँ पर ये जो रिपोर्ट है वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022, ये एक तरीके से पब्लिश करी गई है, रिलीज करी गई है वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब के थ्रू। इसके बारे में ध्यान रखना है किसने इसको पब्लिश किया है, इसके ऊपर क्वेश्चन बनते हैं। इस रिपोर्ट ने क्या बताया पहले हम डिस्कस करेंगे दुनिया भर में इस रिपोर्ट ने क्या, मतलब दुनिया भर के लिए क्या चर्चा की है। तो दुनिया भर के लिए सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर इसने बोला है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ। यहाँ पर एक तरीके से जो पैसा है, अगर हम बात करें पैसा किस प्रकार से बटा हुआ है, तो दुनिया भर में जो अमीर आदमी है उन्होंने सबसे ज़्यादा पैसा होल्ड कर रखा है, सबसे ज़्यादा पैसा दबा रखा है। अगर हम देखें दुनिया भर में जो टेन परसेंट रिचेस्ट पीपल आपको देखने को मिलेंगे, सबसे अमीर आदमी, उन्होंने सेवेंटी सिक्स परसेंट तक का जो ग्लोबल वेल्थ है, दुनिया भर का जो पैसा है वो दबा के रख रखा है। और सबसे ज़्यादा बुरी तरह से कौन सी कंट्री सफ़र कर रही है मिडिल ईस्ट में, नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज। जो अफ्रीकन कंट्रीज है सबसे ज़्यादा बुरी हालत वहाँ पर है। वहाँ पर आप कह सकते हो इनइक्वालिटी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, गरीबी बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी।
उसके बाद इस रिपोर्ट ने बताया जेंडर इनइक्वालिटी भी बढ़ी है दुनिया भर में। जो विमेन का जो टोटल इनकम है वो काफ़ी कम देखने को मिलेगा, ठीक है। विमेन की जो इनकम होती है वो बहुत कम देखने को मिलती है as compare to the man. Women को बहुत कम पैसा मिलता है, ये आप लोग देख पाओगे। तो इसके रिगार्डिंग भी इनइक्वालिटी बढ़ी है दुनिया भर में। नेक्स्ट यहाँ पर इस रिपोर्ट ने बताया है जो अमीर कंट्रीज़ हैं, अमीर कंट्रीज़ के अंदर लोग अमीर हैं लेकिन वहाँ की सरकार गरीब है, इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिली हैं, ठीक है। पिछले 40 सालों में क्या हुआ है, कंट्रीज़ तो यहाँ पर अमीर हुई है लेकिन वहाँ पर लोग अमीर हुए हैं, सरकार अमीर नहीं हुई है। और ऐसा यहाँ पर आप देख पाओगे इसकी वजह से क्या हुआ, सरकार के पास पैसा आया नहीं है और सरकार के पास जब पैसा नहीं रहेगा तो सरकार बहुत सारे जो चैलेंजेस है उससे नहीं लड़ पा रही है। इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पर इस रिपोर्ट ने बताई हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बताया इसने इंपैक्ट ऑफ कोविड क्राइसिस का। कोरोना वायरस की वजह से भी काफ़ी बड़ा क्राइसिस हुआ है, जिसकी वजह से जो भेदभाव है, इनइक्वालिटी है, काफ़ी बड़ी है, ठीक है। अगर हम बात करें यूरोप की, Latin America, South America, South East Asia, इन सभी जगह पर इनकी जो पैसा है, इनका जो नेशनल इनकम है, काफ़ी बड़ा गिरावट आया है, काफ़ी बड़ा ड्रॉप डाउन आया है इस कोरोना वायरस की वजह से, क्योंकि सारे बिजनेसेस बंद हुए, इकोनॉमी यहाँ पर डाउन हो गई, इसकी वजह से यहाँ पर इनइक्वालिटी काफ़ी बड़ी है। लोगों के पास जॉब छूट गई थी लोगों की, उसकी वजह से भी यहाँ पर आप कह सकते हो गरीबी और ज़्यादा गरीब, गरीबी के अंदर आ चुकी थी। उसके बाद इस रिपोर्ट ने बताया, अभी तो दुनिया भर के बारे में बताया मैंने आप लोगों को, अब बात करते हैं इंडिया के बारे में। तो इंडिया के अंदर क्या हुआ है, इंडिया के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो पैसा है इसके अंदर भी मतलब जो बंटवारा है उसके अंदर अनइक्वालिटी आपको देखने को मिलेगा। पुअर यानी जो गरीब लोग हैं वो और गरीब हुए हैं इस सिचुएशन में और अमीर लोग और अमीर हुए हैं। आज के टाइम पर भारत के अंदर वन परसेंट की पॉपुलेशन आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। जो वन मतलब जो एक प्रतिशत पॉपुलेशन ऐसी है जिन्होंने एक पाँच मतलब वन फिफ्थ तक टोटल इनकम अपने पास होल्ड कर रखा है, अपने पास पैसा दबा के रख रखा है। तो वन परसेंट पॉपुलेशन ऐसी है जिन्होंने मतलब इतना सारा पैसा जो है इंडिया का वो यहाँ पर अपने पास होल्ड करके रख रखा है। और बाकी सारी जो पॉपुलेशन है वो फिर किसके अंदर आ जाती है, वो सब यहाँ पर एक तरीके से पुअर कैटेगरी के अंदर आ जाती है। तो ये इनइक्वालिटी बड़ी है। उसके बाद यहाँ पे बोला एवरेज हाउस होल्ड वेल्थ की बात बारे में बात करें तो हाउस होल्ड वेल्थ भी यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पर भी आप कह सकते हो काफ़ी बड़ा गैप देखने को मिलेगा। और इंडिया अगर हम बात करें तो मोस्ट एक्सट्रीम इंक्रीज यहाँ पर देखने को मिला, इनकम और वेल्थ की जो इनइक्वालिटी होती है वो काफ़ी बढ़कर निकली है, ठीक है। यहाँ पर दुनिया भर में अगर हम बात करें, दुनिया भर में इंडिया एक ऐसी कंट्री निकल कर आया है जहाँ पर इनइक्वालिटी जो भेदभाव है वो काफ़ी बड़ा है और खासकर जेंडर इनइक्वालिटी ये भी अपने आप में बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। फीमेल के रिगार्डिंग यहाँ पर इनको इनकम बहुत कम मिलती है as compare to the man, ये मैंने आप लोगों को बताया। और फीमेल का जो लेबर इनकम शेयर है वो लगभग एटीन परसेंट के आसपास है, ठीक है, और जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा कम है अगर हम इसको लोगों को इस इन चीज़ों को देखें तो। दुनिया भर में सबसे ज़्यादा कम पैसा यहाँ पर फीमेल को प्रोवाइड किया जा रहा है और जेंडर इनइक्वालिटी आज के टाइम पर भारत के अंदर काफ़ी बढ़ चुकी है। और दूसरी तरफ बात करें प्राइवेट वेल्थ की, तो यहाँ पर लोगों ने प्राइवेटली बहुत पैसा कमाया है अलग से और प्राइवेट वेल्थ इंक्रीज हुआ है और अमीरों के पास ही प्राइवेट वेल्थ सबसे ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आया, ये हम लोगों ने देखा है, ठीक है। ऐसा बोला जाता है यहाँ पर कि हमने देखा कोरोना वायरस पेंडेमिक में अमीर और अमीर हुआ, गरीब और गरीब हुआ, तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ है, ठीक है। ऐसी चीज़ें हम लोगों ने देखी है। अब यहाँ पर एट द लास्ट इस रिपोर्ट ने कुछ सजेशन दिया है। सजेशन ये दिया कि भाई क्या करना होगा सरकारों को, सरकारों को यहाँ पर करना होगा जो मल्टी मिलियनर लोग हैं, जो काफ़ी भरपूर पैसे वाले लोग हैं, उनके ऊपर प्रोग्रेसिव टैक्स लगाओ। प्रोग्रेसिव टैक्स का मतलब यह है उनसे ज़्यादा टैक्स लो और वो जो टैक्स आएगा सरकार के पास उससे यहाँ पर वेलफेयर के ऊपर काम करो, जो गरीब लोग हैं उनको यहाँ पर आप कह सकते हो ऊपर उठाने के लिए, उनके अपलिफ्टमेंट के लिए ऊपर काम कर सकते हो।
तो यहाँ पर प्रोग्रेसिव टैक्स लगाना होगा, इस प्रकार का यहाँ पर सजेशन दिया है इस रिपोर्ट ने। आई होप आपको ये भी क्लियर हो चुका है। तो आज का वीडियो काफ़ी लंबा हुआ है, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, यहाँ पर काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज थे जिनको हम लोगों ने डिस्कस किया। अब यहाँ पर हम लोग इस क्विज को देखते हैं कि आपने अच्छा वीडियो से वीडियो को अच्छे से सुना होगा तो इन सबको आप सॉल्व कर पाओगे। पहला क्वेश्चन बोलता है कि हर साल ह्यूमन राइट डे सेलिब्रेट किया जाता है, कौन सी तारीख को, नीचे कमेंट सेक्शन में आपको बताना है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर अभी इंडिया रशिया के बीच में टू प्लस टू मीटिंग हुई है, टू प्लस टू मीटिंग में कौन कौन से मिनिस्टर्स होते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है जो एनडीपीएस अमेंडमेंट बिल 2021 है, ये हमारे पुराने बिल को अमेंडमेंट करेगा, पुराने बिल को बदलाव करेगा पुराने बिल के अंदर, तो पुराने बिल कौन से साल वाला बिल है इसका साल बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर एक अभी यहाँ पर डीआरडीओ ने सक्सेसफुली एक तरीके से आप कह सकते हो मिसाइल की टेस्टिंग करी है जो कि हमारे एयरक्राफ्ट करियर को प्रोटेक्शन देगी। उस मिसाइल का नाम V L S R A S A M है। इसका नाम तक मैंने बता दिया, इसकी फुल फॉर्म जरूर बताना, अगर आपने अच्छे से सुना होगा तो नाम बता पाओगे। Next question, world inequality report 2021 को रिलीज किया गया है, किस बॉडी के थ्रू उसका नाम बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिछले 20 सालों के अंदर अगर हम बात करें तो इंडिया ने बहुत सारा वेपन्स, बहुत सारे हथियार जो हैं रशिया से खर्चे हैं, ऐसा सिप्री ने, Stockholm International Peace Research Institute ने बताया है। लेकिन आपको बताना है कितने रुपए तक के हम, खास खासकर ये बिलियन डॉलर्स के अंदर बताया गया है, तो कितने बिलियन डॉलर्स तक के हम लोगों ने एक तरीके से इतना पैसा खर्चा है। और जैसे मैंने आपको बताया था पहले आर्टिकल में बोला था कि ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वजह से बोला था ताकि आप लोग ध्यान दो, ठीक है। तो यहाँ पर ज़रूर इसका आंसर भी देना। तो यहाँ पर आपको इसके जो आंसर्स हैं मैंने आपको प्रोवाइड करवा दिए, इसको यहाँ पर भी देख सकते हो, लेकिन करना क्या होगा, आपने आप यहाँ पर इनके आंसर देने की कोशिश करना। तो हमने क्या क्या डिस्कशन किया, इंडिया रशिया समिट के बारे में जाना, कस्तूरी रंगन कमेटी के बारे में जाना, कस्तूरी रंगन कमेटी के साथ गाडगिल रिपोर्ट के बारे में डिस्कशन किया, वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे के बारे में जाना, एनडीपीएस अमेंडमेंट बिल के बारे में जाना, इसका क्या मकसद है, पुराना वाला बिल क्या हुआ, इसके अंदर कितने अमेंडमेंट हुए, सारी चीज़ें यहाँ पर मैंने आप लोगों को समझा दी हैं। उसके बाद V L S R surface to air missile के बारे में सारी बातें हम लोगों ने जानी है, वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट 2022 के बारे में सब कुछ जाना कि भाई आज के टाइम पर इनइक्वालिटी को लेकर क्या सिचुएशन देखने को मिल रही है। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।